ये जो क्रंची मंची खाकरे आप यहाँ पर देख रहे हैं, खाने में मज़ेदार होने के साथ साथ बहुत ही पौष्टिक होते हैं, क्योंकि इसे हमने बनाया है पौष्टिकता से भरपूर ragi नाचनी या जिसे finger millet कहते हैं। तो जो लोग वेट लॉस पर हैं या जिन्हें डायबिटीज़ है, वो लोग भी इसे बहुत ही आराम से खा सकते हैं। इन्हें बनाकर आप सफ़र में भी साथ ले जा सकते हैं और बनाने में एकदम आसान है। तो है गाइस, Jay Jinendra, welcome back to Archana ki Jain Rasoi. So khakhra prepare करने के लिए पहले हमें लगाना है इसका आटा। तो यहाँ पर मैं एक कप ले रही हूँ नाचनी का यानी ragi का आटा। Then मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ कप से थोड़ा सा कम गेहूं का आटा, एक बड़ी चम्मच तिल ऐड करूँगी और दो चुटकी ऐड करेंगे हींग पाउडर। Then मैं इसमें ऐड करती हूँ स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और दो पिंच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, एक टीस्पून ऐड करेंगे घी। सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छे से एक बार मिक्सअप कर लेते हैं। अब देखिए, मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा थोड़ा सा यूज़ किया है क्योंकि नाचनी के आटे में बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं होता है, तो हो सकता है इसे बेलते समय ये फट जाए, इसलिए थोड़ा सा हमें यहाँ पर गेहूं का आटा ऐड करना है। आप चाहे तो बेसन का आटा भी यूज़, बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए अब सेमी सॉफ्ट इसका इस तरह से डो लगाना है। अब 10 मिनट तक इसे रेस्ट पर छोड़ेंगे। Then हम इसे इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, मतलब इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। तो इतने आटे में करीबन 6-7 हमारे खाकरे बनकर तैयार हो जाते हैं मीडियम साइज़ के। अब एक एक लोई उठाकर हमें इसे आ, जो आटा लिया है उसमें डस्ट करते हुए हल्के हल्के हाथों से बेलना है। बहुत ज़्यादा प्रेशर ना डालते हुए इसे हम बेलेंगे, नहीं तो जो खाकरे हैं वो फट जाते हैं क्योंकि आटे में बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं होता है। और ragi का आटा प्रॉपर तरीके से कैसे बनाया जाता है इसकी रेसिपी मेरे दूसरे channel Archana Jain the queen of kitchen पर मैंने अपलोड की हुई है। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए, जितना हो सके पतला हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसे बेल लीजिए और इसके जो किनारे फट रहे हैं उसका भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो भी सही हो जाएंगे। तो बेलने के बाद हमें क्या करना है, कोई भी कटर या फिर जो डिब्बे का ढक्कन होता है इस तरह से कट करना है इसे। तो बिल्कुल इक्वल साइज़ के, सेम साइज़ के हमारे जो खाकरे हैं बनकर तैयार हो जाएंगे। तवा मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और अब हमें एक एक खाकरा इस तरह से तवे के ऊपर डालकर इसे सेंकना है। अब तब तक हम दूसरा भी बेलकर तैयार करेंगे, लेकिन ये जो खाकरे हैं एक दो बार ही हमें इसे उलट पुलट करते हुए सेंक कर निकाल लेना है। मतलब इसे हमें आधा कच्चा रहने के बाद ही निकाल लेना है। अभी हम इसे पूरी तरह से सेकेंगे नहीं।
अब आधे कच्चे खाकरे हम सेंक सेंक कर क्यों निकाल रहे हैं, इसका भी एक ख़ास रीज़न है, क्योंकि खाकरे क्रिस्पी होने तक सेंकने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, ये टाइम टेकिंग काम है। तो टाइम बचाने के लिए पहले फटाफट इस तरह से हम बेलकर आधे कच्चे निकाल लेंगे और उसके बाद में हम एक एक खाकरा देखिए इस तरह से अब तवे के ऊपर डालेंगे और बाद में हमें इसे वुडन प्रेशर या कोई कॉटन के कपड़े का यूज़ करके इसे प्रेस करते हुए हमें चारों ओर से सेंकना है तब तक जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। देखिए इस तरह से, और दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा ऑयल हम इस पे लगाएंगे और उलट पुलट करते हुए इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि ये अच्छा सा क्रिस्पी ना हो जाए। और देखिए इसके किनारों से हमें अच्छी तरह से प्रेस कर करके इसे सेंकना है। और देखिए बातों बातों में हमारा खाकरा एकदम क्रिस्पी क्रंची सेंक कर तैयार है। इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी सब भी सेंक लेंगे। ये जो वाइट वाइट लेयर आप यहाँ पर खाकरे के ऊपर देख रहे हैं ये आटे की लेयर है, क्योंकि नाचनी के खाकरे जो हैं उसे बेलते समय आटे में थोड़ा ज़्यादा डस्ट करना पड़ता है, तभी इसे प्रॉपरली बेला जा सकता है, नहीं तो ये फट जाते हैं। तो दोनों साइड से ऑयल लगाते हुए अब क्रिस्पी क्रंची होने तक हमें इस तरह से प्रेस करते करते इसे सेंकना है। और अगर आपके पास इस तरह का रोटी मेकर है तो और भी आसान हो जाएगा इसे क्रिस्पी होने तक सेंकना, क्योंकि रोटी मेकर में बहुत ही फटाफट और कम समय में कम मेहनत में ये तैयार हो जाते हैं। और अगर आपके पास रोटी मेकर नहीं है तो कोई बात नहीं, जैसे मैंने तवे के ऊपर दिखाया है वैसे ही ट्रेडिशनल तरीके से आप इन खाकरों को बना सकते हैं। सो देखिए इस तरह से सभी खाकरे हमने यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की नाचनी के पौष्टिक खाकरों की रेसिपी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो वीडियो ख़त्म होने से पहले इसे लाइक share comment करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।